Hello everyone, welcome to scoreplus. जैसा कि आप जानते हैं, मैं हूं आपकी केमिस्ट्री एजुकेटर राशि मैम और आप और मैं यहां साथ में मिलकर करते हैं केमिस्ट्री के न्यू कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस और अपने केमिस्ट्री फाउंडेशन को बनाते हैं स्ट्रॉन्ग, राइट? तो देखते हैं आज के लेक्चर में हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं। जैसा कि आपको पता है, हमने शुरू किया था अपना चैप्टर नंबर 3 क्लास नाइन्थ का atoms and molecules, राइट? इस चैप्टर के अंदर हमने क्या-क्या पढ़ा बच्चों? बहुत सारे डिफरेंट न्यू कॉन्सेप्ट्स इस चैप्टर में हमने डिस्कस किए हैं, राइट? हमने ये पढ़ा कि एटम क्या होता है, क्या है एटम। सोचिए, atom is the smallest particle of matter, right? Atom क्या है? किसी भी मैटर के अंदर जो सबसे छोटा पार्टिकल है, जिसे हमने चैप्टर नंबर 1 के अंदर देखा था कि कोई भी मैटर बनाया जाता है टाइनी पार्टिकल से, राइट? पर तब हमें ये नहीं पता था कि उन टाइनी पार्टिकल्स को असल में हम बोलते क्या हैं, उनका नाम क्या है। पर चैप्टर नंबर 3 में हमने सीख लिया है वो टाइनी पार्टिकल्स ही कहलाते हैं क्या? Atoms, राइट? इनके बारे में बहुत कुछ सीखा। एटम्स ऑफ डिफरेंट एलिमेंट्स अलग-अलग होते हैं, एटम्स ऑफ सेम एलिमेंट एक जैसे होते हैं, राइट? हमने देखा कि एटम जो है इसका साइज बहुत ही ज्यादा छोटा होता है, इतना छोटा होता है कि इसके साइज को नापने के लिए जो हम एटॉमिक रेडियस निकालते हैं वो आता है इन नैनोमीटर्स। इतना ज्यादा छोटा है इस एटम का रेडियस, राइट? और एक नैनोमीटर में होते हैं अराउंड ten raise to the power minus nine metre. इससे आप पता लगा सकते हैं कि एक नैनोमीटर कितना ज्यादा छोटा होता है, राइट? और हमने पढ़ा Molecules के बारे में कि जब एटम्स केमिकली कंबाइन करते हैं तो वो फॉर्म करते हैं Molecules. अब हमारे पास Molecules में क्या देखा हमने, क्या पढ़ा? Molecules ऑफ एलिमेंट हो सकता है या फिर Molecules ऑफ ए कंपाउंड हो सकता है, या तो एलिमेंट का मॉलिक्यूल या फिर कंपाउंड का मॉलिक्यूल। अब इन दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है, फर्क क्या है? जब भी हम कहेंगे मॉलिक्यूल ऑफ एलिमेंट, उसका मतलब ये होता है कि उसके अंदर जो Atoms प्रेजेंट हैं वो सभी के सभी सेम हैं, एक जैसे दिखते हैं, राइट। वहीं जब हम मॉलिक्यूल ऑफ कंपाउंड की बात करते हैं तो वहां पर डिफरेंट Atoms हमारे आते हैं, डिफरेंट एलिमेंट्स के डिफरेंट Atoms से बनता है molecule of a compound. For example O2, H2, ये सभी क्या हैं, एक मॉलिक्यूल ऑफ एलिमेंट है। वहीं अगर हम देखें H2O, water, NH3, ammonia, ये क्या है, ये सभी हैं मॉलिक्यूल ऑफ ए कंपाउंड। तो आज क्या करेंगे, जैसे कि लास्ट क्लास में हमने कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस किया, आज बाकी के क्वेश्चंस को देखते हैं क्या पूछ रहा है। सबसे पहले क्वेश्चन को रीड करेंगे। Write down the names of compound represented by following formulae. हमने इस चैप्टर के अंदर पढ़ा कि किसी भी कंपाउंड को रिप्रेजेंट करने के लिए हम यूज करते हैं केमिकल फॉर्मूले, राइट। क्या यूज करते हैं हम? केमिकल फॉर्मूले। सबसे पहले देखते हैं कि आखिर हमें केमिकल फॉर्मूला जो है वो क्या बताता है किसी कंपाउंड के बारे में, और हमें ज़रूरत ही क्यों है किसी भी कंपाउंड का केमिकल फॉर्मूला लिखने की। ओके, ये देखते हैं। तो सपोज आपके पास एक ग्लास ऑफ जूस आता है, ओके, और आपसे क्वेश्चन किया जाता है कि बताइए इस जूस के अंदर कौन-कौन से फ्रूट्स हैं जो कि डाले गए होंगे। टेस्ट करेंगे, आपको ज्यादा कुछ पता नहीं लगेगा, कुछ फ्रूट्स हो सकते हैं कि आप गेस कर पाए और कुछ ना भी गेस कर पाए, राइट। तो वहां आपको उस जूस की कॉम्पोजिशन, बनावट का एग्जैक्ट पता नहीं चलेगा, राइट। अब वहीं अगर दूसरी साइड मैं दे दूं आपको एक फलों से भरी हुई बास्केट, टोकरी, और फिर आपसे सेम सवाल करूं कि अब जरा बताइए कि कौन-कौन से फ्रूट्स हैं जो कि इस बास्केट के अंदर प्रेजेंट हैं, तो आपका रिप्लाई बहुत ही जल्दी फटाफट आएगा, राइट। आप देखकर ही बता देंगे कि इसके अंदर मैम एप्पल है, बनाना है, पपाया है, ये सभी फ्रूट्स हैं। अब मैं अगर आपसे पूछूं कि जूस के अंदर तो आप नहीं पहचान पाए कि कौन से फ्रूट्स हैं, तो बास्केट के अंदर कैसे आपने जल्दी से बता दिया?
तब आपका रिप्लाई आएगा कि मैम फ्रूट बास्केट में तो हमें साफ-साफ दिखाई दे रहा है, है ना, दिख रहा है भाई हमें अपनी आँखों से, क्यों नहीं बताएँगे हम। तो उसी तरीके से जब हम किसी भी कंपाउंड का केमिकल नेम लेते हैं, जैसे मैंने बोला मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड, ओके, तो उससे हमें ये समझ नहीं आता कि मैग्नीशियम कितने हैं उसमें और हाइड्रोक्साइड कितने हैं, उसकी कॉम्पोजिशन क्या है कंपाउंड की, ये हम नहीं पहचान पाते। लेकिन जब हम किसी कंपाउंड का केमिकल फॉर्मूला लिखते हैं तो वो हमें उसकी कंप्लीट कॉम्पोजिशन के बारे में बता देता है, ताकि हम फॉर्मूला देखते ही पहचान जाए कि इसके अंदर कौन-कौन से एलिमेंट्स प्रेजेंट हैं और डिफरेंट एलिमेंट्स के कितने कितने नंबर ऑफ Atoms प्रेजेंट हैं। ओके, तो क्या कहते हैं केमिकल फॉर्मूला बेसिकली क्या है? Symbolic representation of a chemical compound. वही फॉर्मूले हमें दिए गए हैं और हमें बताने हैं इनके नेम्स। सबसे पहले देखते हैं Al2SO4 whole thrice. अब ये फॉर्मूला बना कैसे होगा ये देख लीजिए। सबसे पहले हमें फॉर्मूला लिखने के लिए चाहिए होता है एलिमेंट का सिंबल, क्या सिंबल है, किस सिंबल से हम उसे इजीली रिप्रेजेंट कर सकते हैं, वो सिंबल और साथ ही में उसकी वैलेंसी क्या है ये पता होना चाहिए। तो एल्यूमिनियम है, SO4 है, राइट। अब यहाँ पर इसकी वैलेंसी कितनी होती है, प्लस थ्री, और इसकी तो चार्ज से ही पता चल रही है माइनस टू। तो ऐसा करने से इसका फॉर्मूला क्या आ जाएगा, Al2SO4 whole thrice. Okay, जब भी, जब भी आपके केमिकल फॉर्मूले के अंदर कोई पॉलीएटॉमिक आयन आएगा, पॉलीएटॉमिक आयन का क्या मतलब है, group of atom carrying some charge, एक ग्रुप ऑफ एटम हो जिसके ऊपर कुछ ना कुछ चार्ज प्रेजेंट हो, उसे हम क्या कहते हैं, पॉलीएटॉमिक आयन। तो जब भी कोई पॉलीएटॉमिक आयन आता है, अगर उस पॉलीएटॉमिक आयन का नंबर है एक से ज्यादा, दो तीन चार जितना भी हो, अगर वो एक से ज्यादा हैं तो हमेशा केमिकल फॉर्मूले के अंदर उस पॉलीएटॉमिक आयन को हम क्या करेंगे, ब्रैकेट के अंदर रखेंगे। ओके, अब यहां से नाम क्या आएगा, एल्यूमिनियम, और साथ में क्या प्रेजेंट है, पॉलीएटॉमिक आयन SO4 2 नेगेटिव, जिसका नाम है सल्फेट आयन। तो इसका नाम हो जाएगा एल्यूमिनियम सल्फेट। नेक्स्ट देखते हैं CaCl2, कैल्शियम का सिंबल होता है Ca और क्लोरीन का होता है Cl। कैल्शियम की वैलेंसी प्लस टू और क्लोरीन की माइनस वन। ठीक है, क्या फॉर्मूला बन जाएगा यहां से, CaCl2, कैल्शियम है और साथ में Cl नेगेटिव। इस आयन को, इस एनायन को क्या कहते हैं, क्लोराइड, कैल्शियम क्लोराइड। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं K2SO4, K है और SO4 भी है, plus one minus two, K two S O four. अब K किसका सिंबल है, देखो सिंबल याद रखना बहुत जरूरी है, वरना आगे बढ़ ही नहीं पाएंगे अगर हमें एलिमेंट्स के सिंबल नहीं पता होंगे। तो K जो है किस एलिमेंट का सिंबल है, पोटेशियम। ठीक है, और SO4 2 नेगेटिव जो आयन है एनायन, एनायन क्यों बोला मैंने, क्योंकि इसके ऊपर है नेगेटिव चार्ज। ये एनायन क्या कहलाता है, सल्फेट। तो इसका नाम क्या होगा, पोटेशियम सल्फेट। नेक्स्ट चलते हैं KNO3। अब K तो पहले ही समझ आ गया होगा, K क्या है, पोटेशियम, और साथ में है ये NO3। NO3 माइनस होता है anion, polyatomic ion, polyatomic ion, और इसका नाम क्या है, नाइट्रेट।
नाइट्रेट। तो इसका नाम, कंपाउंड का केमिकल नेम क्या हो जाएगा? Potassium nitrate. Okay, K for potassium, NO3 negative ion है नाइट्रेट, तो कंबाइन होके पोटेशियम नाइट्रेट। CaCO3, Ca क्या है? कैल्शियम आयन, जो कि कैटायन है। कैटायन क्यों है? क्योंकि हम पढ़ चुके हैं कि हमारे जो आयंस हैं वो कैसे बनते हैं, एटम से बनते हैं, राइट। एटम से किस तरीके से बनते हैं? या तो गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा या फिर लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा। तो आयंस हो सकते हैं दो तरीके के, एक तो आप कराएं गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन और दूसरा लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। अगर गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है तो नेगेटिव चार्ज बढ़ जाएगा और ये क्या बन जाएगा? नेगेटिवली चार्ज्ड आयन, राइट। और अगर लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा, इलेक्ट्रॉन निकाला जाएगा तो प्लस चार्ज, पॉजिटिव चार्ज बढ़ेगा और ये बन जाएगा पॉजिटिवली चार्ज्ड आयन। अब जो भी नेगेटिवली चार्ज आयन होता है उसे हम बुलाते हैं एनायन, और जो पॉजिटिवली चार्ज आयन होते हैं उन्हें कैटायन। ठीक है, तो यहाँ कैल्शियम कैटायन है और साथ में ये एनायन है CO3 2 नेगेटिव। क्या है ये? एक पॉलीएटॉमिक आयन है जिससे बोला जाता है कार्बोनेट। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? Calcium carbonate. नेक्स्ट देखते हैं, what is meant by the term chemical formula. आखिर इस टर्म का मतलब क्या होता है? सबसे पहले जो केमिकल फॉर्मूला है वो एक तरीके की रिप्रेजेंटेशन है, किसकी? हमारे कंपाउंड की, राइट। सो आप क्या कह सकते हैं, it is a It is a symbolic representation of chemical composition of compound. किसी भी कंपाउंड की केमिकल कॉम्पोजिशन को बताने के लिए जो हम उसके सिंबल्स की फॉर्म में केमिकल फॉर्मूला बनाते हैं वो यूज किया जाता है। ओके, अब एक केमिकल फॉर्मूला हमें कौन-कौन सी चीजें बता सकता है, क्या-क्या इंफॉर्मेशन दे सकता है, वो देखते हैं। It tells us the kind and number of atoms present in compound. इसका मतलब क्या हुआ, जब हम बोल रहे हैं कि केमिकल फॉर्मूला हमें केमिकल कॉम्पोजिशन बताता है किसी भी कंपाउंड की, राइट? तो केमिकल कॉम्पोजिशन से हमारा मतलब क्या है? हमारा मतलब ये है कि वो हमें बताता है कि उसके अंदर जो है what are the kind of atoms, कितने तरीके के अलग-अलग एटम्स प्रेजेंट है, ये बताता है केमिकल फॉर्मूला। देन क्या बताता है, number of atoms present in the compound, कि कितने तरीके के अलग-अलग एटम्स हैं जो कि उस कंपाउंड में प्रेजेंट हैं और उनके नंबर क्या हैं, कितने कितने प्रेजेंट हैं, नंबर भी बताता है। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अमोनिया। अब अमोनिया से तो कुछ इतना समझ नहीं आ रहा कि इस कंपाउंड के अंदर कौन से एलिमेंट्स हैं, कितने कितने एटम्स हैं हर एक एलिमेंट के। अब लिखते हैं इसका केमिकल फॉर्मूला NH3। अब देखो जैसे ही मैंने NH3 लिख दिया अमोनिया के साथ, अब आप आराम से बता पाएंगे कि इसके अंदर दो टाइप के एटम प्रेजेंट हैं, राइट। डेल्टन्स एटॉमिक थ्योरी ने हमें बताया that different elements have different type of atoms. अगर दो अलग-अलग एलिमेंट हैं तो उनके अंदर प्रेजेंट एटम्स भी अलग-अलग ही होंगे। तो यानी कि यहाँ से हम बता सकते हैं we have two kinds of atoms, एक तो नाइट्रोजन के एटम एंड सेकेंड हाइड्रोजन।
राइट? तो हम काइंड ऑफ एटम बता रहे हैं। Second, we can tell the number of atoms present. आप फॉर्मूले को देख के बता सकते हैं कि नाइट्रोजन के जो है नंबर ऑफ एटम 1 है इस कंपाउंड के अंदर, और वहीं हाइड्रोजन के 3 Atoms प्रेजेंट हैं इस कंपाउंड के अंदर। तो ये इंफॉर्मेशन, ये सभी बातें कहाँ छुपी बैठी थी, किसने हमें बताया? इस केमिकल फॉर्मूले ने हमें इन सब चीजों की इंफॉर्मेशन दी है, राइट? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। How many atoms are present in H2S molecule? एक मॉलिक्यूल है, कितने इसके अंदर Atoms प्रेजेंट हैं ये हमें बताने हैं। तो मॉलिक्यूल्स जो हैं वो बेसिकली बनाए किससे जाते हैं? Atoms से, राइट? अब इसके अंदर देखते हैं, हमारे पास है हाइड्रोजन और है हमारे पास सल्फर के Atoms इस मॉलिक्यूल के अंदर। हाइड्रोजन का हमारे पास है 2 Atoms और सल्फर के 1 atom, right? So how many atoms are present in this molecule? 3 atoms, right? कैसे? 2 प्लस 1, 3 Atoms जो हैं वो इस मॉलिक्यूल के अंदर प्रेजेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, PO4 3 नेगेटिव। ये PO4 3 नेगेटिव है क्या? एक पॉलीएटॉमिक आयन है। क्या है ये? Polyatomic ion, a group of atoms which is having some charge, right? PO4 3 negative को क्या कहते हैं हम? फॉस्फेट आयन। फॉस्फेट आयन इसका नाम है। अब देखते हैं इसके अंदर कितने Atoms हैं। फॉस्फोरस की बात करें तो इसके अंदर है 1 atom of phosphorus, right. Then oxygen atoms हैं, कितने? 4 atoms of oxygen. So in total phosphate ion के अंदर फॉस्फेट में कितने हो गए? 1 plus 4, 5 atoms. Okay, 5 atoms are present in phosphate ion. Calculate the molecular mass of H2O2 Cl2. हमें अलग-अलग मॉलिक्यूल्स दिए गए हैं और हमें इनके मॉलिक्यूलर मासेस को कैलकुलेट करना है। तो सबसे पहले मॉलिक्यूलर मास हम निकालते कैसे हैं बताइए, क्या आपको याद है? हमने सीखा था मॉलिक्यूलर मास कैलकुलेट करना। कैसे करते हैं हम मॉलिक्यूलर मास को कैलकुलेट? हम करते हैं sum of atomic masses of all the atoms present in the molecule. उस मॉलिक्यूल के अंदर जितने भी ATOMS प्रेजेंट हैं उन सभी ATOMS के एटॉमिक मासेस को हमें ऐड करना होता है, उनका सम करना होता है, ताकि हम निकाल पाए मॉलिक्यूलर मास। तो मॉलिक्यूलर मास कैसे निकलता है? Sum of atomic masses of all the atoms present in a molecule. एक मॉलिक्यूल के अंदर जितने भी ATOMS प्रेजेंट हैं उन सभी के एटॉमिक मासेस को आप ऐड कर दीजिए, सम कर दीजिए, तो आपके पास क्या आ जाएगा? उस मॉलिक्यूल का molecular mass. One by one देखते हैं। सबसे पहले लेते हैं H2, तो हमें चाहिए क्या? मॉलिक्यूलर मास। अब कैसे निकलेगा? इसके अंदर दोनों ही एटम सेम है, हाइड्रोजन ATOMS है, तो हम करेंगे ट्वाइस दी एटॉमिक मास। देखो यहाँ पे मैं एटॉमिक मास के लिए शॉर्ट में ऐसे लिख रही हूं, ठीक है, लेकिन आपको पूरा फुल ही लिखना है। Atomic mass of hydrogen, so hydrogen का एटॉमिक मास होता है वन यू, तो यहां से क्या आ जाएगा टू यू मॉलिक्यूलर मास, ठीक है। अब देखते हैं नेक्स्ट क्या है, ओ टू। ओ टू के लिए कैसे निकालेंगे मॉलिक्यूलर मास, कैसे निकलेगा इसका मॉलिक्यूलर मास, हम कर देंगे twice the atomic mass of oxygen. Atomic mass of oxygen होता है सिक्सटीन यू, ओके, तो सिक्सटीन यू से आ जाएगा हमारे पास क्या, sixteen into two thirty two U. किसका आ गया ये, हमारे पास आ गया मॉलिक्यूलर मास ऑफ O two. अब नेक्स्ट निकालते हैं molecular mass C O C L two है पहले, सी एल टू का, तो वो हो जाएगा twice the atomic mass of chlorine. Atomic mass of chlorine thirty five point five, तो कितना आ जाएगा molecular mass of C L two, molecular mass of C L two seventy one U हमारे पास आ जाएगा। ओके, अब चलते हैं नेक्स्ट पे। इन तीनों का हम ऑलरेडी निकाल चुके हैं। ये तीनों ही क्या थे, क्या कहेंगे आप इन्हें, ये तीनों ही थे H two, O two, C L two, तीनों के तीनों थे हमारे मॉलिक्यूल ऑफ एलिमेंट, एलिमेंट के मॉलिक्यूल थे। अब इसके बाद जितने दिए गए हैं ये, ये सभी क्या हैं, मॉलिक्यूल ऑफ द कंपाउंड है, राइट। तो देखते हैं सबसे पहले क्या है, सी ओ टू है, कार्बन डाइऑक्साइड का हमें निकालना है मॉलिक्यूलर मास। कैसे निकलेगा, एटॉमिक मास लेना पड़ेगा सभी एटम्स का, तो क्या होगा, atomic mass of carbon plus twice the atomic mass of oxygen. Carbon का एटॉमिक मास है ट्वेल्व यू, तो वैल्यू डालेंगे ट्वेल्व प्लस ट्वाइस ऑक्सीजन का एटॉमिक मास सिक्सटीन, यहां से आ जाएगा forty four U molecular mass carbon dioxide का। अब नेक्स्ट देखते हैं सी एच फोर।
इसका क्या निकालना है? Molecular mass. कैसे निकलेगा? जैसे बाकियों का निकला है, सम ऑफ एटॉमिक मास करना पड़ेगा सभी ATOMS का। Atomic mass of carbon plus 4 times the atomic mass of hydrogen. Carbon का है 12, 4 टाइम्स हाइड्रोजन का है 1, तो कितना आ जाएगा? 16 यू। नेक्स्ट देखते हैं सी टू एच सिक्स, इसका निकालना है Molecular mass. ट्वाइस करना पड़ेगा किसका? एटॉमिक मास कार्बन का, क्योंकि हमारे पास सी टू एच सिक्स में दो एटम, टू ATOMS हैं किसके? कार्बन के। So twice the atomic mass of carbon plus 6 time करेंगे एटॉमिक मास ऑफ हाइड्रोजन, क्योंकि सी टू एच सिक्स में 6 ATOMS ऑफ हाइड्रोजन प्रेजेंट हैं। अब वैल्यू डालेंगे, atomic mass of carbon is 12 U plus 6 time atomic mass of hydrogen कितना होता है? 1। सो कितना हो जाएगा? 24 प्लस 6, 30 यू। सी टू एच सिक्स का 12 इंटू टू ट्वेंटी फोर प्लस 6, 30 यू। नेक्स्ट करते हैं सी टू एच फोर। सी टू एच फोर के लिए, सी टू एच फोर के लिए कैसे निकलेगा? सेम जैसे हमने सी टू एच सिक्स के लिए कैलकुलेट किया है। Twice the atomic mass of carbon plus 4 times the atomic mass of hydrogen. Okay, कितना आ जाएगा?
टू इंटू ट्वेल्व, क्योंकि कार्बन का जो एटॉमिक मास है वो ट्वेल्व यू है, twelve plus four times the atomic mass of hydrogen one, तो टोटल कितना आ जाएगा हमारे पास ट्वेंटी एट यू। इसके बाद कौन सा बच गया, C H three O H. इसका मॉलिक्यूलर मास कैसे निकलेगा, atomic mass of carbon plus four times the atomic mass of hydrogen plus atomic mass of oxygen. Carbon twelve U plus four into one plus sixteen, तो कितना आ जाएगा हमारे पास twelve plus four sixteen plus sixteen thirty two U. ठीक है, ये क्या निकल गए सभी के मॉलिक्यूलर मासेस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Calculate the formula unit masses of ZnO, Na2O, K2CO3 given the atomic masses. इन्होंने हमें एटॉमिक मासेस इन सभी के गिवन मतलब दे दिए हैं वैल्यूज और हमें निकालना है इनका फॉर्मूला यूनिट मास। तो जब हमने पढ़ा था मॉलिक्यूलर मास क्या होता है किसी भी मॉलिक्यूल का, तो वो हमने कैसे निकाला, sum of the atomic masses of all the atoms present in the molecule करके। तो उसी तरीके से फॉर्मूला यूनिट मास भी कैसे निकलता है, सेम वे में, sum of the atomic masses of all the elements जो कि उसके अंदर प्रेजेंट है कंपाउंड में। तो हम इसके लिए अलग से कैलकुलेट ही क्यों करते हैं, क्योंकि जब कोई कंपाउंड आयंस से बनाया जाता है, किससे बनाया जाता है, आयंस से, तो हम उसे कहते हैं फॉर्मूला यूनिट। फॉर्मूला यूनिट जो कि वो मॉलिक्यूल्स हैं जो आयंस से बने होते हैं, हम उन्हें कहते हैं फॉर्मूला यूनिट। इसीलिए इनका मास भी हम अलग से कैलकुलेट करते हैं और उसको नाम देते हैं फॉर्मूला यूनिट मास। सबसे पहले किसका निकालना है हमें, ZnO।
तो सिंपली क्या करेंगे, जिंक और ऑक्सीजन के एटॉमिक मासेस का सम हमें निकालना है। Atomic mass of zinc plus the atomic mass of oxygen. Zinc का गिवन है 65U plus oxygen 16U, यहां से 81U आ जाएगा हमारा formula unit mass of zinc oxide. अब नेक्स्ट लेते हैं, नेक्स्ट फॉर्मूला यूनिट मास किसका निकालना है? सोडियम ऑक्साइड Na2O। अब ये कैसे निकलेगा? Twice atomic mass of sodium plus the atomic mass of oxygen. Atomic masses को ऐड करना है। सोडियम के कितने ATOMS हैं? दो, टू ATOMS हैं, तो ट्वाइस हो जाएगा उसका, twice the atomic mass of sodium plus the atomic mass of oxygen. Atomic mass of sodium जो कि हमें ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है, कितना है? 23U plus atomic mass of oxygen 16U, 46 plus 16 कितना आ जाएगा? 62U, 62U। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। अब किसका निकालना है? K2CO3 का formula unit mass. K2CO3 same way में पोटेशियम K के कितने एटम है हमारे पास? दो, कार्बन का एक और ऑक्सीजन के तीन। तो हम करेंगे twice, twice the atomic mass of potassium plus atomic mass of carbon plus 3 times क्यों करेंगे ऑक्सीजन के एटॉमिक मास का? क्योंकि हमारे पास प्रेजेंट है तीन ऑक्सीजन ATOMS.
अब यहाँ पे वैल्यू सब्सटीट्यूट करनी है। हमें दिया गया है एटॉमिक मास के यानी कि पोटेशियम का है 39 U plus atomic mass of carbon हमें वैसे भी याद रखना चाहिए 12 यू होता है, plus 3 times the atomic mass of oxygen 16 U. कितना हो जाएगा? 78 प्लस 12 प्लस 48। ठीक है, इन सभी को ऐड करेंगे 8, 138 यू इसका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये क्या आ गया हमारा 138 यू इसका फॉर्मूला यूनिट मास आ गया के टू सी ओ थ्री का। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये तो सेम क्वेश्चन आ गया दोबारा से। Next, if 1 mole of carbon atoms weigh 12 grams, what is the mass in gram of 1 atom of carbon? हमें दिया गया है एक मोल कार्बन का वेट कितना है, 12 ग्राम्स है, पर हमें बताना क्या है कि 1 एटम, एक कार्बन एटम का मास कितना होगा। तो हमें गिवन है 1 मोल का, 1 मोल कार्बन Atoms जो है वो है 12 ग्राम्स। अब हमें बताना क्या है, what is the mass in grams for 1 atom of carbon. तो इसके लिए हमें क्या पता होना चाहिए कि 1 मोल के अंदर कितने नंबर ऑफ कार्बन Atoms आते हैं। 1 मोल में कितने पार्टिकल्स, कितने नंबर ऑफ पार्टिकल्स होते हैं, 6.022 10 raised to the power 23, right? 6.022 10 raised to the power 23 particles होते हैं। यहाँ पे क्या होंगे, उतने Atoms होंगे। तो आप क्या कह सकते हैं, 1 मोल कार्बन एटम जो है उनका मास है 12 ग्राम्स और 1 मोल में 6.022 10 raised to the power 23 number of carbon atoms present हैं, राइट? तो हम ये कह सकते हैं कि six point zero two two ten raise to the power twenty three carbon atoms, इतने ही आते हैं वन मोल में, राइट। तो हम कह सकते हैं six point zero two two ten raise to the power twenty three carbon atoms का वजन, वेट कितना है जो हमें दिया है वन मोल के लिए ट्वेल्व ग्राम्स। अब हमें बताना है कि वन कार्बन एटम के लिए कितना वेट होगा, राइट। अब हमें इसके लिए पता है इतने ATOMS का इतना है, तो वन कार्बन एटम का कितना होगा, ट्वेल्व से डिवाइड कर देंगे six point zero two two ten raise to the power twenty three को, क्या आ जाएगा one point nine nine ten raise to the power minus twenty three grams. ये जो वैल्यू आई है one point nine nine ten raise to the power minus twenty three grams, ये किसका वेट है, किसका वजन है? ये है एक कार्बन के एटम का वेट। एक कार्बन एटम इतना वजन लिए है, इतना उसका वेट है। ओके, वन कार्बन एटम के अंदर इतना वेट आता है। अब देखते हैं next question, which has more number of atoms. हमें क्या निकालने हैं? Number of atoms. hundred grams of sodium और hundred grams of iron. hundred gram sodium लिया है और हंड्रेड ग्राम्स ही हमने क्या लिया है, आयरन। दोनों का ही एटॉमिक मास हमें दिया हुआ है। हमें बताना है ज्यादा नंबर ऑफ ATOMS किसमें प्रेजेंट हैं। तो क्या लगाएंगे? मोल का फॉर्मूला, मोल कॉन्सेप्ट। मोल का फॉर्मूला एक तो हमें पता है क्या होता है, given mass divided by molar mass, ये होता है। और दूसरा क्या होता है, number of atoms, number of particles में number of atoms divided by Avogadro's number, right, ये होता है। अगर हम दोनों को ही इक्वेट कर दें, एक दूसरे के बराबर रख दें, तो यहां से हमारे पास आ जाएगा नंबर ऑफ एटम किसके बराबर होगा। देखो इन दोनों को इक्वल करेंगे, given mass divided by molar mass multiplied by Avogadro's number.
राइट, इसके बराबर क्या आ जाएगा हमारा नंबर ऑफ Atoms. अब वैल्यूज डालनी पड़ेंगी। सबसे पहले सोडियम के लिए नंबर ऑफ Atoms होगा गिवन मास 100 ग्राम्स है और इसी के साथ में इसका मोलर मास कितना है 23 मल्टीप्लाइड बाय 6.022 10 raised to the power 23, 26.18 10 raised to the power 23 number of particles या यहाँ पे नंबर ऑफ Atoms. फिर आयरन के लिए निकालेंगे, आयरन के लिए भी गिवन मास है 100 और एटॉमिक मास कितना है 56 मल्टीप्लाइड बाय 6.02 10 raised to the power 23। तो यहाँ से आ जाएगा 10.75 10 raised to the power 23, यानी कि हमारे पास इतने नंबर ऑफ Atoms हैं किसके, आयरन के, ठीक है, इतने हैं आयरन के। और सोडियम के नंबर ऑफ Atoms कितने हैं, इतने। तो यहाँ से हम दोनों को ही कंपेयर करके क्या बता सकते हैं कि किसके more number of Atoms present हैं। देखिए साफ-साफ देख के ही हमें पता चल रहा है, हमारे पास यहाँ पे सोडियम के जो नंबर ऑफ Atoms हैं वो ज्यादा हैं किससे, आयरन से। तो यानी कि which has more number of atoms, तो हम बोल सकते हैं क्या, Na has more number of atoms than Fe। Iron के मुकाबले में सोडियम के पास जो नंबर ऑफ Atoms है हम देख सकते हैं वो क्या है, ज्यादा है। जब हमने दोनों ही 100 ग्राम्स लिए हैं, आयरन भी 100 ग्राम और सोडियम भी 100 ग्राम्स ही लिया है। सो, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट लेक्चर में हम और आगे के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। Thank you so much.